नमस्कार, वन इंडिया में आपका स्वागत है। मेरा नाम अविनाश है। एक वक्त था जब टीम इंडिया में Kuldeep Yadav और चहल की जोड़ी की तूती बोलती थी। Kuldeep Yadav डेब्यू करते ही अगले तीन सालों तक भारत के मुख्य स्पिनर बन गए। चहल भी Kuldeep Yadav के आगे फीके पड़ रहे थे। Kuldeep Yadav ने बहुत कम समय में ही दो वनडे हैट्रिक लेकर इतिहास रच दिया। अपने चार पांच साल के करियर में Kuldeep Yadav ने कई बड़े रिकॉर्ड्स बना डाले और सब कुछ प्लान के अनुसार हो रहा था। दुनिया के बड़े से बड़े बल्लेबाज इस चाइनामैन गेंदबाज के आगे पानी मांगते हुए नजर आ रहे थे। अमूमन हर दो मैचों में Kuldeep Yadav कम से कम तीन विकेट लेकर ही अपना स्पेल खत्म किया करते थे। ये किसी भी युवा गेंदबाज के लिए सपने जैसा था। कुलचा की जोड़ी ने विपक्षी टीम के बल्लेबाजों की नाक में दम कर रखा था। Kuldeep Yadav की एंट्री की वजह से जडेजा और अश्विन लगभग लिमिटेड ओवर से बाहर हो गए थे। अश्विन तो आज तक टी ट्वेंटी टीम और वनडे टीम से बाहर है। रवि शास्त्री भी हर जगह बताने लगे कि Kuldeep Yadav उनके बेस्ट स्पिनर है। फिर आता है 2019 का वर्ल्ड कप। इस टूर्नामेंट में भारत ने बढ़िया प्रदर्शन किया, पर लीग मुकाबले में England के खिलाफ चहल और Kuldeep Yadav एक साथ खेलने उतरे हमेशा की तरह। इस मैच में Kuldeep Yadav ने 80 प्लस रन लुटा दिए। England के बल्लेबाजों ने कुलदीप और चहल की खूब कुटाई की। एक मैच में तो खराब कोई भी गेंदबाज प्रदर्शन कर सकता है, पर यह आखिरी मौका था जब कुलदीप और चहल एक साथ खेलते हुए नजर आए। इसके बाद से कभी भी कुलदीप और चहल को एक साथ प्लेइंग इलेवन में भारतीय फैंस ने नहीं देखा। कुलदीप अंदर बाहर होने लगे, कभी चहल तो कभी कुलदीप ही खेलते। यहां तक कि IPL में KKR ने भी Kuldeep Yadav को कुछ एक मैच में ही मौका दिया। अब तक आपने जो सुना है वो हकीकत है। अब आप यहां से फैसला कर सकते हैं कि एक युवा गेंदबाज का कॉन्फिडेंस किस तरह से भारतीय टीम मैनेजमेंट ने तोड़ दिया। हर खिलाड़ी का बुरा दौर आता है, पर इसका मतलब ये नहीं कि उसे साफ तौर पर इग्नोर ही कर डालो। कल तक जो आपके बेस्ट स्पिनर थे वो अचानक से आपकी टीम से बाहर हो जाता है और जब उन्हें टीम में लेते भी हैं तो सिर्फ पानी पिलाने के लिए। अब भारतीय टीम की यह मांग है कि वही स्पिनर टीम के लिए खेलेगा जो बैटिंग जानता हो। अब समझ में ये नहीं आ रहा है कि अचानक से ये बैटिंग वाला फॉर्मूला कहां से आ गया। आप किसी गेंदबाज से गेंदबाजी ही करवाएंगे ना कि उनको बोलेंगे कि तुम बैटिंग पर ध्यान दो। जब बल्लेबाज अपना काम नहीं करते हैं तब जाकर आप गेंदबाजों से शतक लगाने की उम्मीद करते हैं। England के खिलाफ Kuldeep Yadav को टी ट्वेंटी टीम से बाहर कर दिया गया है। उम्मीद करेंगे कि जल्द ही ये युवा गेंदबाज घरेलू क्रिकेट में बढ़िया गेंदबाजी कर टीम में फिर से वापसी करें। इस खबर में बस इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया के साथ।